सो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। आज की वीडियो में मैं आपको एक डाउट बताने जा रहा हूँ जो कि आपने काफ़ी ज़्यादा मुझसे पूछा था, Insta पे भी आपने मैसेज करके मुझसे ये पूछा था, तो मैंने सोचा कि आपको वीडियो बना के बता दूँ। तो देखिए, डाउट तो आप समझ गए होंगे बोर्ड पे देख के, जो आपके half yearly exam होने हैं, जो आपके अर्धवार्षिक परीक्षाएँ होनी है, जो कि आपकी उनतीस तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे। टाइम टेबल अभी तक आपके पास आ गया होगा और mpboard की तरफ से जो आपके मेन एग्जामिनेशन है, जो आपके फाइनल एग्जाम होते हैं, उसका भी टाइम टेबल जारी कर दिया गया है और वो आपके फरवरी में ही होंगे। और देखिए, आप सभी को पता है कि जो आपके त्रैमासिक एग्जाम हुए थे वो तो आपके पेपर्स वगैरह आउट हो गए थे। अब इस बार के जो पेपर्स वगैरह आउट होने हैं या नहीं होने, इसके ऊपर मैंने आपको वीडियो बना रखी है, आपको आई बटन में दे दूंगा। तो त्रैमासिक के तो आपके Marks नहीं जोड़े जाएंगे क्योंकि वो आपके रद्द हो गए थे। बट बात ये आती है कि half yearly के आपके जोड़े जाएंगे या फिर नहीं जोड़े जाएंगे। तो आप ये वीडियो ज़रा ध्यान से देखें। तो यहाँ पे ये बात मैटर करती है या फिर नहीं करती है। जो आपके अर्धवार्षिक के पेपर हैं, इसमें जो आप जिस तरीके से भी आप पेपर दोगे, जितने भी आपके नंबर आएंगे, तो वो क्या नंबर आपके मेन एग्जामिनेशन में जोड़े जाएंगे, यानी कि जो आपकी मार्कशीट आएगी, जो आपके मेन एग्जामिनेशन होते हैं जो कि आपके फरवरी में होंगे, क्या उसमें ये नंबर जोड़े जाएंगे या फिर नहीं जोड़े जाएंगे। अब ये डाउट काफ़ी ज़्यादा बच्चों को है। अब देखिए, अगर ये Marks जोड़े भी गए तो फिर आपको ये जो एग्जाम है वो अच्छी तरीके से तैयारी करके देना है, क्योंकि अगर जोड़े गए तो वहाँ पे आपको बेनिफिट होगा, और अगर आपने ये अच्छे से नहीं दिया, आपके Marks कम आ गए, तो हो सकता है कि आपको नुकसान भी हो जाए। बट बात वही आती है कि इसके जो Marks हैं वो आपके वो जोड़े जाएंगे या फिर नहीं जोड़े जाएंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको वही बताने जा रहा हूँ। डाउट तो आप समझ गए होंगे, अगर आपको ये डाउट अभी तक नहीं आया है तो काफ़ी ज़रूरी है आपको ये जानना। तो देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि ये डाउट आपके मन में कैसे आया। स्टार्टिंग में क्या हुआ था, जब आपका सेशन स्टार्ट हुआ था, जब mpboard की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया था, उस नोटिस में आपको ये बताया गया था कि हो सकता है कि आपकी जो त्रैमासिक परीक्षाएं, जो अर्धवार्षिक परीक्षाएं, इनके Marks आपके मेन एग्जामिनेशन में जोड़े जाएं। जो आपकी वार्षिक परीक्षाएं होंगी वो तो ठीक है, उसके नंबर आपको दिए जाएंगे, बट इनके भी नंबर उसमें जोड़े जाएंगे। बट वहाँ पे कंडीशन दी हुई थी, वो आपने शायद ध्यान से नहीं पढ़ी है, तभी आपके मन में ये डाउट आ रहा है।
तो स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी को पता है कि सीबीएसई बोर्ड के टर्म वन के एग्जामिनेशन में सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आने हैं और सीबीएसई को देख के mpboard ने भी जो ऑब्जेक्टिव की संख्या है वो बढ़ा दी है। तो यहाँ पे आपको परेशान नहीं होना है, आपको FILO App डाउनलोड करना है। ऐप को ओपन करके आपको प्रैक्टिस सेक्शन में जाना है, वहाँ पे आपको मॉक टेस्ट देने का मौका दिया जाएगा। यहाँ पे आपको टाइम लिमिट भी दी जाएगी और यहाँ पे आपको इंस्टेंट रिजल्ट भी बताया जाएगा, जिससे कि आप आपकी जो मिस्टेक्स हैं वो आप ढूंढ पाओगे। और इस ऐप का मैं आपको एक शानदार फीचर बता देता हूँ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट आता है, किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट आता है, तो आपको इस क्वेश्चन का फोटो इस ऐप पे पोस्ट करना है। कोई भी ट्यूटर विद इन सिक्सटी सेकेंड आएगा और आपको वो क्वेश्चन समझाएगा। तो काफ़ी अच्छा ऐप है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर पाओगे।
वहाँ पे ये कंडीशन दी हुई थी, आपके त्रैमासिक के और आपके अर्धवार्षिक के ये Marks आपके तभी जोड़े जाएंगे जब आपके जो वार्षिक परीक्षा हैं, जो आपके मेन एग्जामिनेशन है, वो रद्द कर दिए जाएंगे, यानी कि कैंसिल कर दिए जाएंगे। अब जो आपकी वार्षिक परीक्षा है वो रद्द कब कर सकते हैं, आप खुद ही सोचिए। जब आपका कोविड आ जाएगा, कोविड नाइन्टीन देखिए काफ़ी कम चांसेस है, आपका जो टाइम टेबल है वो भी आ चुका है कि फरवरी में आपके जो एग्जाम है वो हो जाएंगे, तो कोविड वगैरह की इस बार कोई संभावना तो है नहीं है। बट देखिए वहाँ पे यही बताया गया था, अगर कोविड आ जाता है, अगर आपके मेन एग्जामिनेशन किसी रीज़न की वजह से नहीं हो पाते हैं, तब आपके half yearly के Marks, आपके त्रैमासिक के Marks, ये सारे जोड़ के आपका जो मेन एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट है वो बनाया जाएगा। तो ये कंडीशन पर आप ज़रा सा फोकस कीजिए। और अगर आपके मेन एग्जामिनेशन हुए तो आपके किसी के भी Marks यहाँ पे नहीं जोड़े जाएंगे। तो छोटी सी बात थी, यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए कोविड का कोई भरोसा नहीं है, अगर आपके बाय चांस एग्जामिनेशन नहीं होते हैं तो आपके Marks जोड़े जाएंगे। अगर आपके एग्जामिनेशन हो रहे हैं, जो कि होने ही है, 99% चांसेस है कि जो आपके एग्जाम है वो फरवरी में होंगे। और पोस्टपोन्ड वगैरह की बात है तो वो अपन आगे की वीडियोस में कभी करेंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बस इतना बता रहा हूँ कि आपके अगर मेन एग्जामिनेशन हो गए तो आपके Marks नहीं जोड़े जाएंगे, और अगर आपके मेन एग्जामिनेशन नहीं हुआ किसी रीज़न की वजह से तो हो सकता है कि जो आपके अर्धवार्षिक के जो Marks हैं वो जोड़े जाएं या फिर इन्हीं से आपका जो रिजल्ट है वो बनाया जाए। ये mpboard ने एक साइड ऑप्शन रखा हुआ है क्योंकि प्रीवियस ईयर में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुई थी mpboard को सोचने में कि किस तरीके से बच्चों को प्रमोट किया जाए, किस तरीके से उन्हें Marks दिए जाएं। तो यहाँ पे सारी बातें आपको अभी तक समझ में आ गई होंगी। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट आता है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट डीएम करके पूछ सकते हैं। और जो नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको आप ज़रूर से दबा दीजिए, क्योंकि आगे की वीडियोज़ में मैं आपको कुछ सेट पेपर्स वगैरह दिखाऊंगा जिससे कि आपको आइडिया हो जाएगा कि आपका जो एग्जाम है जो कि 80 नंबर का होना है वो किस तरीके से डिजाइन किया जाएगा। तो सब्सक्राइब बटन आप ज़रूर से दबा दीजिए और टेलीग्राम ग्रुप आप ज़रूर से ज्वाइन करके रखिए, वहीं पर मैं आपको सेट पेपर वगैरह के पीडीएफ प्रोवाइड करूँगा।